तो दिल्ली एनसीआर समेत देश के कुछ हिस्सों में रविवार को तेज आंधी तूफान आने से आपको बता दें बारिश होने लगी थी। इसके साथ ही पहाड़ों से लेकर मैदानों तक में ठंड की ने दस्तक दे दी है। इस बीच मौसम विभाग ने अपने ताजा पूर्वानुमान में कहा है कि 26 अक्टूबर तक पूरे से मानसून वापस लौट सकता है। ऐसे में करीब नौ राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में अगले पाँच दिन तक जमकर बारिश होने का अनुमान लगाया गया। बताते चलें, इस समय देश के पहाड़ी इलाकों में पहले से ही भारी बारिश और बर्फबारी का माहौल है। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर के अधिकांश हिस्सों में इन दिनों तेज बारिश हो रही है। इस बारिश के कारण घटनाओं में अब तक करीब साठ साठ लोगों की जान जा चुकी है। इसके साथ साथ आईएमडी ने कहा है कि अगले 48 घंटों में दक्षिण पश्चिम मानसून की पूरी तरह से वापसी के साथ दक्षिण पूर्वी प्रायद्वीप क्षेत्र में पूर्वोत्तर मानसून की बारिश से शुरुआत हो सकती है। इसके अलावा एक पश्चिमी विक्षोभ भी है जो उत्तरी पाकिस्तान और उसके पड़ोस पर मौजूद है। केरल, तमिलनाडु, पुडुचेरी और दक्षिण कर्नाटक में उनतीस अक्टूबर तक हल्की से मध्यम भारी बारिश हो सकती है। और इसी के साथ साथ तटीय कर्नाटक की बात करें तो यहाँ पर अलर्ट जारी कर दिया गया है चार दिन के लिए। तटीय आंध्र प्रदेश के लिए 24 घंटे का अलर्ट जारी किया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले, आईएमडी ने 25 से 26 अक्टूबर के बीच तमिलनाडु और पुडुचेरी में और 26 अक्टूबर को केरल और पुडुचेरी के माहे में बहुत भारी बारिश का अनुमान जता दिया है। हिमाचल प्रदेश और उत्तरी हरियाणा में अलग अलग जगहों पर ओलावृष्टि की संभावना भी जताई गई। तो डीयू में आज स्पेशल कट ऑफ जारी हो सकती है। इसके तहत उन छात्रों के पास या विशेष अवसर है जिन्हें पिछली तीन कट ऑफ में दाखिला नहीं मिला था। ऐसे में छात्र इस कट ऑफ में अपने मन पसंदीदा कॉलेज व कोर्स में दाखिले का सपना पूरा कर सकते हैं। अब तक डीयू आपको बता चले सत्तर हजार स्नातक की सीटों में से साठ हजार से अधिक सीटों पर दाखिला प्रक्रिया करा चुका है। डीयू प्रशासन के मुताबिक सोमवार को स्पेशल कट ऑफ जारी होने के बाद मंगलवार सुबह दस बजे से छात्र दाखिले के लिए आवेदन कर सकते हैं। छात्रों के पास 26 अक्टूबर से लेकर 27 अक्टूबर तक रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक आपको बता चले आवेदन करने का मौका रहेगा, यानी कि 12 बजे तक। कॉलेजों को 28 अक्टूबर शाम 5 बजे तक छात्रों के दाखिले को मंजूरी देनी होगी। वहीं छात्रों के पास उनतीस अक्टूबर शाम 5 बजे तक दाखिले की फीस जमा करने का अवसर रहेगा। पिछली कट ऑफ के मुकाबले इस बार छात्रों के पास दाखिले के कम दिन रहेंगे। इससे पिछली कट ऑफ में छात्रों के पास आवेदन करने के लिए चार दिन का समय था, जबकि इस बार सिर्फ दो दिन का समय रखा गया है। स्पेशल कट ऑफ में उन छात्रों के पास दाखिले का विशेष अवसर रहेगा जिन्हें अभी तक तीन कट ऑफ में दाखिला नहीं दिया गया। वहीं छात्र इस कट ऑफ में दाखिले के लिए आवेदन कर सकते हैं। हालाँकि छात्रों के पास कॉलेज व कोर्स बदलने का अवसर नहीं रहेगा। इस कट ऑफ के तहत जिन छात्रों को जिन कॉलेज व कोर्स में दाखिला मिलेगा वह इसे आगे जारी होने वाली कट ऑफ में नहीं बदल सकेंगे। ऐसे में विश्वविद्यालय की ओर से छात्रों को सलाह दी गई है कि दाखिला लेने में पहले छात्र कोर्स व कॉलेज सुनिश्चित कर लें।